हाँ आज आठ बजे रात्रि से यूट्यूब पर लाइव रहेंगे। यूट्यूब पर लाइव करंट अफेयर्स और साइंस पर लाइव रहेंगे। जो भी लड़के यूट्यूब पर आते हैं, फॉलोअर हैं लगभग, अब आठ बजे करीब आप आ जाएंगे। साइंस को चैप्टर वाइज पढ़ाएंगे और करंट अफेयर्स को भी देखेंगे, क्योंकि अभी जो परीक्षा होने वाली है, टीचर की परीक्षा है, उस परीक्षा के उद्देश्य से लेकर। दूसरी बात है कि दरोगा का मेंस का रिजल्ट, जो रिजल्ट है इस सप्ताह में कभी भी आ सकता है। सोमवार, मंगल, बुध, बृहस्पति तक दरोगा का मेंस का रिजल्ट आयोग देने जा रहा है, जो मुझे इस बात की जानकारी मिली है। जो लड़के को पचहत्तर प्लस लगभग है, पचहत्तर के आसपास है, वो मेंस क्वालिफाई करेंगे। मेरिट के लिए जहाँ तक बात है, पचहत्तर प्लस मेरिट जाएगा, पचहत्तर के सराउंडिंग आपका मेंस क्वालिफाई होगा। जनरल का कट ऑफ बताते हैं। इसे पूरे और अधिक समय नहीं दिया जाएगा। आचार संहिता लगेगी पंद्रह मार्च से, चौदह पंद्रह मार्च से। आचार संहिता के बाद कोई नई वैकेंसी नहीं निकलती, लेकिन जो प्रोसेस में चल दिया है वैकेंसी, वो निश्चित रूप से वैकेंसी होती है। दरोगा का फिजिकल बीच में ही हो सकता है, वह आयोग पर पूर्णतः निर्भर करता है आयोग क्या करेगी इसे। लेकिन अभी फिजिकल का शेड्यूल तभी जारी होगा जिस दिन आपका रिजल्ट निकलेगा, उस दिन फिजिकल का शेड्यूल जारी होगा। तो आपको रिजल्ट कभी भी आ सकता है। उस दिन भी बोले थे कि रिजल्ट आ जाएगा दरोगा का। बारह सौ पचहत्तर सीट पर जो इस पर मेंस हुए हैं, लगभग मेरे कोचिंग से बीस से पच्चीस लड़के दरोगा मेंस दिए हैं। मैक्सिमम स्कोर मेरे कोचिंग का एक लड़का का है बेरासी नंबर, लेकिन पचहत्तर और छिहत्तर, सतहत्तर, अठहत्तर, उनासी काफ़ी लड़के हैं, इसमें कोई शक नहीं। जहाँ पर गाड़ी जाम होती है वहीं पर आपको मेरिट बनता है। ऐसा देखने को बीस से पच्चीस साल से जीएस पढ़ा रहा हूँ, जहाँ तक मेरा अनुभव है। यानी फाइनल कट ऑफ जो उम्मीद है अठहत्तर, उनासी, अस्सी के आसपास ही जाएगा। अस्सी से ऊपर लड़का नहीं है। कहने के लिए कह दे कि हम अस्सी से ऊपर स्कोर किए हैं, लेकिन अस्सी से ऊपर लड़का नहीं है। आपका रिजल्ट आने जा रही है, कभी भी रिजल्ट आ सकता है। यह सप्-, यह सप्ताह आपके लिए बड़ा ही इम्पोर्टेंट Daroga Mains का रिजल्ट आएगी। फिजिकल ली ली जाएगी तुरंत। फिजिकल के प्रति आप कॉन्शियस रहिए। धन्यवाद, thank you.